गुद्वर्न इसक आज दूसरे के लिए के लिए कहे लिए कॉश्ण बहुत सिंपल है, मैं आपको एक वाश्ण करके दिखाता हूँ कि जो इक वाश्ण दिखाने के लिए वा आपको किस तर से कॉश्ण देता है ठीक है जैसे की माणना मैंने आज की question दीए आपके पास कहता है य आपको दे रखा है cot square x minus b2 cot of x plus b2 x equals two means bby by 4 आपको tangent की equation ने ने काले है आपको क्या ने काले है ने 2 तेंजेंट की एक्वेशन निकाल रही है अब एक बाथ को सुनू दोगा ठीक है टेंजेंट की एक्वेशन निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ता है परनीबस समझें क्या पाइगे माम भी कर्था उसकी उपर ये टेंजेंट आ रही ही इस line की equation निकालनी है पहला काम को देखो मिने इसका क्या तरह swap लिया dy by dx तू आगे आता है एक quart of x बन गया और quart x को क्या होता है माइनस में cosecant square x माइनस में तू quart को क्या होता है माइनस तो माइनस माइनस प्लस होगी और cosecant square x प्लस में 0 होगी समझ गए ये बाइत आप लो ठीक है मेरे परास परम्याद फ्वाप निकालता हूं आपको दे रखा है कि X की वेलू Pi by 4 है यानि कि जहां पर भी X है हम वहां पर क्या कर देंगे बच्चो Pi by 4 को फुट कर देंगे कोट 45 Pi परफो मतलब 45 ग्रहा क्या होता है 1 Multiplamate कोट सीकेंट 45 कोट सीकेंट 45 क्या होता है root 2 की root 2 करसके कितना होगा है 2 पर यहां कभी यह आए है जो को यह 4 माइनस का और यह 4 प्लेस का भी 0 जो Slop आपके पास है वो क्या होगा आप जो 0 हो गया Slop 0 होगा कोई बात नहीं गभराने की जोड़त नहीं Slop 0 होगया Equation आपको यह कहती है जो किसी भी लाइन की equation इंक्वेशन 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 नहीं जाएगा मुझे य की value मिले जा रहेगी कोट पार पर आपको पता है 1 होता है यह बात नहीं हो जाएगा और यह भी तो आपको पता है य की value 1 आ गही तो यानि कि वाड़ी माइनस में यह 1 Slop आपके पास 0 है और x माइनस में आपके पास क्या आगया 5 है आपको पता है यह मेरे पास 0 है य की value 1 यह आपके पास क्या निकल गी equation निकल गी tangent की मेरे पास क्लियर है इस question के अंदर कोई परक नहीं परता स्लोग 0 आभी जाए तो आपका गवराईया आपके पीस्या जैसे अब मेरे पास next question आते आपके आपके next question आपके होई है जैसे की y इस curve के according लिए आपको tangent की equation निकालना है किसकी equation निकालना है आपको tangent की equation निकालना है तो देखर सबसे पहले तो मुझे क्या करना पड़ेगा slopping कालना है differentiation करना है और क्या पर which cuts the x-axis x-axis पे cut करने का मतलग क्या होता है y का point 0 है यह definite है बात की story यह पार्म देखेंगे आप मेरी बात को सुनिए मैं यहां से करता हूँ y as it is अब इन दोनों में करूँगा मैं तो u into b x-2 as it is उसका करता हूँ clear आपके पास plus me x-3 as it is इसका करता हूँ अब आपको पता है इन दोनों को तो मैं ऐसे का ऐसा रखूँगा y का करता दी वगाए dx होगा minus x का 1 होगे यह 0 होगया और साथ हमारे पास समझ गए न अच्छा अब आपको यह पता है y in 2 में x-2 plus me y in 2 में x-3 और यहाँ पर क्या है मेरे पास x-2 in 2 में अच्छा यह term देखूँ यह पूरी term देखे minus हो गई मेरे पास मुझे तो slope निकालना है तो एक बार बता हूँ यह पूरा term मेरे पास multiply में इदर आके क्या हो जाएगा divided हो जाएगा यह minus के साथ ही लिए अपको बाती है अब मुझे पहले x की value भी निकालने पड़ेगी x की value में क्या करता हूँ यहां पी जहां पर भी y है वहां पूट कर दो देओ यह तो पूरा term 0 हो गया तो मेरे पास यहां से यह x की value क्या आगे विच्छों साथ और y की क्या थी 0 slope निकालने के लिए यह पूट कर दूँ y तो 0 यह भी 0 x की जगे में क्या हूँगा 7 पूट कर दूँगा तो तर वह minus 1 बाई में minus था 7 by 2 कितना हुट रपाई और 7 यह 4 1 से बंग कैंसे 1 by 20 आपके पास क्या आगे slope आगे लिए लिए आपको tangent की equation निकालने थी क्या होता है y माइनस में y1 यानकी 0 slope x माइनस में x1 यानकी 7 120 y is equals to me x माइनस में 7 यह आपके पास क्या बने गया tangent की equation अगर इसी में मुझे normal की equation कहता normal की equation में आपको पता है जो slope होता है वो मेरा इस लॉक का उल्टा हो जड़ा वहने की माइनस का 20 में जड़ेदा otherwise मेरे पास जो सब कुछ है जो सेम रहने बादा जो कुछ change नहीं होने बादा जानकी ज़ाए आगे लिए लिए अच्छे से जड़े लिए अब जैसे की बच्छों आपकी बच्छों आपकी x into y दे रखता है a square x square plus me y square दे रखता है to a square कहते है प्रूफ करो कि यह जोनों एक दूसरे को touch करते हैं जोनों क्या करते हैं एक दूसरे को touch करते हैं आपके पास अब जब आपको यह क्या रखता हो ना कि touch करते हैं तो सबसे पहला काम आप लोगो करना चाहिए, कि उन जोनों के बीच में जो एंगल होगा, वो होगा 0 हो, समझ गेए अगर दो के बीच का जो एंगल होगा वो 0 होगा, तब ही आप रटे सकते हो तो touch करते ही, बात याद रहेगा touch each other का मतलब होता है कि एंगल 0 होना चाहिए अब देखो सबसे पहले तो मैंने क्या किया यहां से यहां से मैंने य की वेज़ों निकाली A² by me X उसके अंदर फुट कर दी तो मुझे पहले X सब भाई भी तो पता होना चाहिए न A² by me X का whole square हो गया मैं गुज़ेगा इतना स्विडम मेरा दिकी किया न अब देखो X square A4 by me X square is equals to me 2 square अगर मैं anything रहता हूं तो X square यहां X की पावर 4 A4 और यहां बचे लिए 2 square आपको पता है solve करके X4 यह minus का 2 square X square प्लस में A4 बचे जाएगा आपके पास यह quadratic को solve करते है इसको में यह दे सकता हूं A2 X square minus A2 X square हो के मेरा काव समझे न क्योंकि आपको बता है इस पोर को में यह दे सकता हूं आगर आप उच्चोपाई से समझे नहीं आता तो कोई बच्चे इसको यह भी कह सकता है इसको बता है कि X square को बता है इसको बता है क्योंकि यह दो बहुत सिंपल सी बात है वह दो बहुत वारी अकाम करके आए है समझे नहीं मेरी बात है अब यहां पे मेरे पास क्या आगया A square Y minus A square Y अब यहां से common यह तो Y common आगया Y minus में A square minus का A square common आगया Y minus में मेरे पास क्या बच्च गया 1 A fourth नहीं है sorry A square बच गया तो आपके पास दू पेर आगए एक तो Y के मेरे A square आगए दूसरी तो Y के मेरे क्या आगए A square आगए रेक्चर में बच्च तो क्या है X square तो X की value क्या आगए plus minus A और यहां करके क्या आगए plus minus A basically X की values आपके पास दो आगए एक plus A और एक minus A तो अगर मैं plus का A put करूंगा तो यह आजाएगा A minus का A put करूंगा मैं तो मेरे पास आजाएगा minus A यह समझ आगए यह point सब को अच्छे से अब यह देखो अब निकालते हैं slope दोनों का slope उसका भी और दूसरे वले करका भी पहले में इस वाले का slope निकाला तो X as it is Y का कर्मा तो दीवादाए टी-X रसमें Y as it is X का बन और यहां 0 हो गया तो मेरे पास डी-वादाए टी-X का आगया minus का Y by में X minus का Y की value क्या थी minus का A और X की value क्या थी अच्छा आगर मैं पहले वाले के लिए अभी के लिए रूप जाओ इसको अभी के लिए आप इसको ऐसी रखेंगे कि Y by X आपके पस क्या आगया stop आगया आप इसको रेकर stop निकालते हैं X पे तो 2X 2Y DY by में DX और वो तो 0 समझ गए होगे आप 2Y DY by DX उदरा के minus का 2X 2 से तो cancel DY पे DX के आगया minus का X by में Y अब यह देखो अगर मैंने वहाँ पर आपके एक value को put करा मेरी plus APY प्लस AP X minus का बना आगया आगर minus का put करता हूं मेरे पास तब भी मेरे पास आंसर का आएगा मैंने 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 आगा आगर इस case में भी आशी होगा मेरे पास minus का बनाएगा और minus का बनाएगा यानि कि मुझे बसा जिल गया दोनों के slope क्या है same तो यानि कि lines तादल होगी parallel होगी तो बनेगा या तो कुछ हो अब आगर निकालते है तो कि touch भी तो रमेच में आगर में तो जिरूरी नहीं है दूर हो जाए तो क्यापने touch ना भी करें तो tangent theta का formula होता था m1 minus में m2 1 plus में m1 into में m2 m1 का slope में पास minus 1 था और m2 भी minus 1 था मेरे पास minus 1 into में minus 1 यह देखो भाई minus minus plus हो गया 0 जब theta 0 आगया मेरे पास क्योंकि tangent theta और tangent inverse 0 0 आगया तो इसका मत पर क्या करते है वो touch करते नीचे दे conceptually हुआ अच्छे से ते और 2 1 2 3 5